नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूं। चलिए रैंकिंग करते हैं सेवेंटी थर्ड डे की, यानी कि तिहत्तरवें दिन की रैंकिंग करते हैं। बहुत से लोग हैं परफॉर्मेंस करने वाले, 12 के 12 लोग फिर से कंप्लीट हो गए हैं राहुल के एंट्री के बाद, मगर फिर भी किसने कितना परफॉर्म किया, किसको मिली कितनी फुटेज, कैसी थी वो फुटेज, क्या वो पॉजिटिव थी, नेगेटिव थी, व्हाट एवर द रिजल्ट्स, उसके ऊपर बात करते हैं। मगर उससे पहले आपसे गुजारिश है, जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल Hungry Spirit subscribe नहीं किया है कृपया कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। Thank you so much. तो शुरुआत करते हैं नंबर 12 से। तो नंबर 12 पे रखेंगे rahul vaidya को, क्योंकि इनकी एंट्री एंड में हुई और एंड में आके जितना वो दिखे उतना ही दिखे, कुछ एक मिनट बस दिखे और उसके बाद आज दिखेंगे कि क्या करते हैं। आज पता चलेगा rahul vaidya के आने से कितना फर्क पड़ता है इस रैंकिंग को, मगर कल के हिसाब से उनको नंबर 12 पे ही रखा जा सकता है। वेलकम हुआ उनका बहुत अच्छे से, सबने हाथ मिलाया, किसी ने गले लगाया, किसी ने बात की, किसी ने बात नहीं की। तो rahul vaidya की एंट्री का जरूर असर होने वाला है इस रैंकिंग में, वो भी कल के दिन, यानी कि आज के एपिसोड को देखने के बाद कल के दिन। आज कोई खास फर्क नहीं है, आज है राहुल 12 नंबर पे। नंबर 11 पे आ गए हैं eijaz khan. जी हाँ, eijaz khan की गेम जो है कल कुछ खास नहीं दिखाई दी। नॉमिनेशन में भी वो आर्ग्यूमेंट करते हुए नजर आए, मगर वो आर्ग्यूमेंट बहुत ही लो वॉइस में थे। एक बार वॉइस रेज भी की उन्होंने, मगर अपनी बात को अच्छे से नहीं रख पाए, तो उन्होंने खत्म कर दी बात बहुत जल्दी, यानी कि वो मुद्दे को आगे नहीं लेके जाना चाहते थे जो अभिनव के साथ उनका चल रहा था। तो पूरे एपिसोड को लेके चले तो इक्का दुक्का जगह पे ही वो ज्यादा दिखे या भीड़ में ही दिखे। तो eijaz khan जो अच्छे प्लेयर हैं, जो टॉप 5 में आने वाले प्लेयर हैं, उनको परफॉर्म करना पड़ेगा, नहीं तो इसी तरह नीचे के नंबरों में रह जाएंगे और एक दिन घर से बाहर भी जा सकते हैं। तो कल की परफॉर्मेंस के हिसाब से eijaz khan आते हैं नंबर 11 पे। नंबर 10 पे आ गए हैं अभिनव शुक्ला। अभिनव शुक्ला तो अब गेम खेल भी रहे हैं, मगर फिर भी उनकी गेम में इतना दम नहीं लग रहा है। जितना भी उनका बचाव हो रहा है वो उनका रुबीना के फैंस की वजह से हो रहा है, रुबीना के लिए वो बचते जा रहे हैं और जब वो खेलने की कोशिश भी करते हैं तो कुछ ना कुछ कारण से उनकी गेम पीछे रह जाती है। तो अभिनव शुक्ला तो अभी तक बने हुए हैं गेम में और आगे भी बने रहेंगे ऐसा लग रहा है, बट फिलहाल अगर परफॉर्मेंस की बात करें, सेवेंटी थर्ड डे की बात करें, तो उनको नंबर 10 यानी कि 10 नंबर बनाना ही उनको उचित रहेगा।
नंबर नौ पे हैं jasmin bhasin. jasmin bhasin को अपनी क्षमता दिखाने की बहुत ज़्यादा जल्दी है, मगर फिर भी वो क्षमता नहीं दिखा पा रही हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि कल के एक सीन से जो उनका प्रोमिनेंट सीन था जिसमें वो शर्मा रही थी, अली के साथ बैठी थी, रुबीना उनकी नकल उतार रही थी, उससे लगता है कि आने वाले दिनों में jasmin bhasin काफी फुटेज लेके जाने वाली है, क्योंकि अली के साथ उनकी प्रेम लीला जो है शुरू होने की संभावनाएं लग रही हैं और बाकी घर के लोग भी इसकी तरफ जोर दे रहे हैं, इवन salman khan भी। तो क्या ये प्रेम लीला आगे बढ़ेगी, क्या नया कंटेंट मिलेगा थोड़ा हटके बिग बॉस की इस जो टीम है, जो व्यूअर्स हैं उनको ये देखना होगा। मगर फिलहाल jasmin bhasin है नंबर नौ के ऊपर। नंबर आठ पे आगे है manu punjabi. manu punjabi को घेरा arshi khan ने उनकी कैप्टनसी को लेके उनको कंटेंट देने की कोशिश की कि आओ मुझे जगाओ, कुकड़ू बज रहा है, मगर manu punjabi ने अपनी जगह rakhi sawant को भेजा क्योंकि वो अर्शी से पंगा नहीं लेना चाहते हैं, जबकि अर्शी के वो पहले से दोस्त हैं। और ये कहते हुए भी नजर आए कि arshi khan जो है काफी अच्छी है, अच्छे से बात करती है, मगर यहाँ पे क्या हो गया। मगर वो वहां उनके पास एक ही बार गए और उसके अलावा वो निक्की के साथ दिखाई दिए, जबकि ये बड़े प्लेयर हैं और काफी अच्छा खेलते हैं, पहले अपनी खेल से लोगों को इम्प्रेस कर चुके हैं, मगर कल इतना इम्प्रेस नहीं कर पाए, इसलिए manu punjabi आते हैं नंबर आठ पे। नंबर सात पे आगे हैं rahul mahajan. जी हाँ, rahul mahajan ने जितना भी कल फुटेज दिया उनमें उनकी काफी सारी बातें जो थी बहुत क्लियर थी, लोगों को समझ में आ रही थी। जैसे उन्होंने arshi khan को कहा कि तुम कुछ टीआरपी नहीं दे रही हो, इस वहम में मत रहो, तुम शो को कुछ नहीं दे रही हो, सिर्फ एक बैड एग्जाम्पल साबित हो रही हो। तो काफी कुछ बातें उन्होंने क्लियरली कही arshi khan से, और बिग बॉस को भी उन्होंने सीधा सीधा धमका दिया कि अगर मेरी चीजों को ये दोबारा छूती है तो इसका अंजाम भुगतने के लिए आप भी तैयार हो जाओ। यानी कि अब गट्स दिखाने शुरू कर दिए हैं rahul mahajan ने, एंटरटेनमेंट से एग्रेशन की तरफ थोड़ा बढ़ते नजर आ रहे हैं। तो rahul mahajan आते हैं नंबर सात पे। नंबर छह पे आगे हैं अली गोनी। जी हाँ, अली गोनी ने ना सिर्फ अपना रोमांटिक वाला दिया ट्रैक बल्कि एग्रेशन वाला भी दिया। arshi khan से उन्होंने सीधा सीधा पंगा लिया और लड़ाई बहुत जबरदस्त वाली की और arshi khan ने भी उनको टक्कर से जवाब दिया। मगर arshi khan के सामने जहां बाकी के घर वाले दुबक रहे हैं, बात करने की हिम्मत नहीं कर रहे हैं, लड़ाई नहीं करना चाहते हैं, नहीं होना चाहते हैं, प्रवोक नहीं करना चाहते हैं arshi khan को अपने पीछे पीछे, वहीं अली गोनी ने उनको एक टक्कर दी है। तो ये बात जरूर सराहनीय है अली की, इसलिए वो आते हैं नंबर छह के ऊपर।
नंबर पांच पे आ गई है kashmera shah। जी हाँ, kashmera shah ने कल जो nikki tamboli से पंगा लिया वो काफी हद तक kashmera shah को लेके आया पब्लिक के सामने, मुंह तोड़ दूंगी तेरा। बाद में वो पछताई ये डायलॉग बोलने के बाद भी, मगर जब तीर कमान से निकल गया तो बाद में पछता के क्या होगा, क्योंकि गुस्से में जब कोई बोल देता है तो वो बोल ही देता है। वहीं nikki tamboli बिना बात से लड़ाई करे जा रही थी, लड़ाई करे जा रही थी, उनकी हंसी भी निकली जा रही थी। तो nikki tamboli और kashmera shah की ये जो लड़ाई हुई है इसने काफी कंटेंट दिया है कल के एपिसोड को। काफी टाइम तक ये दोनों स्क्रीन पे रही और बीच-बीच में arshi khan और बाकी सब आके उनको छुड़ाते रहे, मगर इन्होंने काफी कंटेंट कैप्चर किया। तो kashmera shah आती है नंबर पांच के ऊपर। नंबर चार पे आ गई है nikki tamboli। nikki tamboli ने ना सिर्फ लड़ाई की बल्कि किसी और के पंगे में भी टांग अड़ाई जो अर्शी और rahul mahajan में चल रहा था। फिर manu punjabi के साथ भी उन्होंने कुछ कुछ ऐसी प्रेम लीला वाले इफेक्ट देने की कोशिश की और फिर उन बातों को बुरा भी माना। तो ये सारा कंटेंट चेंज कर करके जो nikki tamboli ने कल दिखाया है वो जरूर एपिसोड में काम आया है। इसीलिए इस डेढ़ घंटे के एपिसोड में निक्की की काफी ज्यादा फुटेज जो है हमें दिखाई दी, उनकी वॉइस भी सुनाई दी। तो nikki tamboli आती है नंबर चार पे। नंबर तीन पे आ गई है arshi khan। arshi khan का एक ही नारा कल सुनाई दिया कि तुम लोग मुझे इग्नोर नहीं कर सकते, मैं ना होके भी हूं। और ये चीज हमने देखी कि जहां arshi khan नहीं थी वहां arshi khan की ही बातें करते हुए घर वाले नजर आ रहे थे और काफी सारा हिस्सा जो था arshi khan के कंटेंट पे ही चला। इसमें कहना कुछ भी गलत नहीं होगा। तो arshi khan आती है नंबर तीन पे। नंबर दो पे आती है rakhi sawant। rakhi sawant जो अब कुछ अलग ही दिख रही हैं, एंटरटेनमेंट की दुकान बन गई हैं और अच्छी एंटरटेन कर रही हैं। चाहे वो बिग बॉस से बात कर रही हो, चाहे वो किसी कंटेस्टेंट से बात कर रही हो, अपना ह्यूमरस टच वो लगाती जाती हैं, कभी लव गुरु बन जाती हैं और ये कहती हुई नजर आती है कि भाई यहाँ पे जरूरत पड़ती है प्यार मोहब्बत करने की, लोनली होते हैं, यहाँ पे जरूरत पड़ती है, अगर सेटिंग होती है तो कर लेनी चाहिए। तो ऐसा सब बातें करती rakhi sawant कल के एपिसोड में नजर आई। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि आने वाले समय में rakhi sawant और इंप्रूव हो जाएगी और ज्यादा उनकी गेम सामने आएगी। जैसे कि आज के लिए उनकी न्यूज आ रही है, कैप्टन बनने के बाद वो कैसे गेम को लेके चलती हैं। तो rakhi sawant आती है नंबर दो के ऊपर। नंबर वन पे आ गई है rubina dilaik। जी हाँ, rubina dilaik ने कल ज्यादा कंटेंट नहीं दिया, मगर जो भी कंटेंट दिया उन दोनों में बहुत डिफरेंस था। पहला कंटेंट था उनका जो jasmin bhasin की नकल उतारती है, वो पूरा एपिसोड के पेस को एक डिफरेंट लेवल पे लेके जा रहा था, एक थोड़ा सा मोनोटोनस को तोड़ रहा था। जो लड़ाई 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 चल रही थी उसमें थोड़ा सा ऐसा टच दे रहा था कि हाँ ये बातें भी इस घर में हो रही हैं, एक दूसरे के साथ कैसे छेड़खानी हो रही है, वो सारी चीजें rubina dilaik ने अपनी एक्टिंग के जरिए से, अपनी परफॉर्मेंस के जरिए से लोगों को खुश किया। और दूसरी चीज जो नॉमिनेशन में भी उन्होंने अपने पॉइंट बहुत ही क्लियरली रखे और जिस बात में वो माहिर है वो उन्होंने कल पूरा यूज किया। बाकी जगह पे भी वो नजर आई, मगर जो दो प्रोमिनेंट जगह है वो यही थी, इसलिए rubina dilaik की परफॉर्मेंस को सराहा जा सकता है और उनको रखा जा सकता है नंबर वन के ऊपर। तो ये थे दोस्तों सेवेंटी थर्ड डे की ranking. आपको कैसी लगी comment करके बताइएगा और देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.